हाई वेट्स आज की इस वीडियो में जो हमने लास्ट जो वीडियो में आपलोड की थी एक्समेंट और प्रापरटीज को लेके तो जो मैंने एक्स्प्लेइन किया था आज उसकी कुछ कुछ इक्जंप्ल प्रैक्ट्रिकारटीज के लिए करते हैं लाइक हमारे पास एक वीडियो में आपको बताया था था बैस इस हमारे पास क्या आज एगा देखिए लाइक में ने प्रिवेस वीडियो में आपको बताया था बेसे सेम देखे 3, 3, 3 सेम बेसे आ रहे हैं न यह हमारे पास होता है लाइक का I told you before कि हमारे पास है बेस एंड यह हमारे पास इसके उपर जो है एक्स्पोनेंट है इसका सो हमने पहले किया था कि जब बेसे सेम होंगे आपस में मल्टिप्लाइ होंगे तो उनकी पावर्स एड हो जाएंगी एक्स्पोनेंट एड हो जाएंगे तो यह बन जाएगा 3 का स्केर प्लस 4 प्लस माइनस 5 अब देखें यह प्लस मेरे जैसाब को बोला था मल्टिप्लाइ हो रहे हैं तो प्लस होगा राइट इसके उपर माइनस 5 है यह माइनस 5 के लिए मैंने ब्रैकेट्स लगाए है क्योंकि एक्शली प्लस हो रहा है तो यह माइनस 5 तो इसके साथ माइनस 5 के साथ है तो इसलिए हमने इसके साथ minus 5 लगा दिया तो अब देखें इसको solve करते है 3, 4, 2, 6 plus minus आपस में multiply होंगे तो minus आजाएगा sin minus का 5 which is equal to 3 power 1 basis same आपस में multiply हो रहे हैं exponent उनके add होगे और ये plus multiply minus के साथ हो जाएगा minus आजाएगा तो ये हमारे पास इसका answer रहा जाएगा 1 इसी तरह से हम एक और example साथ करते हैं जिसमें वो कहा रहा है कि हमारे पास है minus 2 x square y 3 whole power 3 अब जैसे कि हमने previous जैसे कि मैंने previous वीडियो में आपको बताया था अब ये जो bracket के बाहर जो ये 3 है इसका मतलब है ये 3 इसके भी power है इसकी भी power है इसकी भी power है ये exponent इन तीनों का है जब हम इसको open करेंगे ये तीनों का है और साथ में minus का अब minus के लिए हमें आपको एक और चीज़ बताता हूँ जब minus की power even हो even number हो तो answer आएगा इसका plus जब minus की power odd number हो कोई भी तो answer आएगा इसका minus अब even क्या होते है even number like 2, 4, 6 जो number 2 से divide होते हों वो even number होते हैं और जो number like 3, 5, जो के 1, 2 से जो हैं वो divide ना होते हों वो हमारे पास odd number होते हैं तो यहाँ पर देखें 3 एक odd number है तो यह minus जो होगा वो minus ही रहेगा ठीक है और यह 2 की power 3 अब x की power तो आरड़ी हमारे पास 2 है तो इसलिए हम जो हैं वो एक चोटी सी bracket लगा लेते हैं और यह power बार वाल भी इसके साथ आ जाएगी y power 3 3 अब यह minus 2 power 3 अब x power 2 की power 3 अब मैंने last आपको वीडियो में पताया था कि यह क्या हो जाएगा अब इसमें दोनों powers multiply हो जाएगी same like here 3 multiply with 3 आ जाएगा अब minus 2 power 3 2 power 3 का मतलब क्या है 2 को 3 times multiply करने है 2 multiply with 2 multiply with 2 x 6 y 9 which is equal to 2 2s are 4 4 2s are 8 minus 8 x 6 y 9 इसका answer आजाएगा ठीक है same नहीं पीट करता हूँ यह हमारे पास है question minus 2 power minus 2 x power 2 y power 3 whole power 3 अब यह whole power है whole power मतलब है यह तीनों पे आ जाएगी अब इनके साथ तो आरेड़ी हमारे पास exponent है 2 भी है 3 भी है तो जब exponent का exponent आ जाए that means कि यह दोनों अपस में multiply हो जाएगे तो यह 2 power 3 2 power 3 मतलब कोई भी नमबर की power 3 का मतलब यह होता है कि उसको उतने time उसके अपस में multiply करो 2 को 3 times multiply करो 2 को 3 से multiply नहीं करना 2 को 3 time multiply कर रहे है that way become 2, 2, 2 that way become 2, 2s are 4 4, 2s are 8 यह minus, minus की power even होगी answer plus आएगा minus की power odd होगी यह minus में ही रहेगा तो यह minus की power 3 है न तो 3 means minus अगर यहां पर 4 होता तो यह minus plus में convert हो जाता बट यह minus है तो minus means कि 3 minus ही रहेगा ओके